तो दोस्टो रश्या के तरफ से भारत को किया गया और एक बड़े हतियार का उफर और दोस्टो ये हतियार है पलमा शिप बॉर्ण ऐर डिफेंस सिस्टम का दोसो रिपोर्टों के मुताविक रोसाबरन एक्सपोर्ट के तरफ से आर्मी 2021 एक्जिविशन के ही दर्मियान इन शिप बॉर्ण एर डिफेंस सिस्टमों को फोरेंड कंट्रियों के द्वारा इस्निमाल किया जाने वाले जहाजों के लिए एक्सपोर्ट के ओफर के साथ ओफर किया गया जो बैसिकली पलमा सिस्टमों के साथ इंटीग्रेटेड रहता है दोसो इन सिस्टमों को समुदर के ओपर तैरने वाले जहाजों को दुश्मन के मिसाइल, एंटी रैडर मिसाइल, गाइडेड एरियल बॉम, एयरक्राफ्ट, हेलिकॉफ्टर और छोटे अन पलमा सिस्टम है, इसमें इस्तेमाल होने वाले एर डिफेंस आटिलेडी करीबन 200 मिटर से लेकि चार किलो मिटर के डिस्टेंस तक हवाई खत्रे को निउटलाइज करने का शमता रखता है, जवकि दूसरे तरफ इसमें इस्तेमाल होने वाले सॉर्फेश टू एयर मिसाइल मतलब सोसना आर सॉर्फेश टू एयर मिसाइल करीवन 10 किलो मिटर तक टारगेटों को निशाना बनाने का शमता रखता है, इवन पलमा में इनिशियली 10,000 राउंड के 30 मिलिमिटर के काड्रेज और 8 रेडि टू फायर मिसाइलों को स्टोर किया हुआ रहता है, मतलब ये हर स करने के लिए हमला बोल सके, रिपोर्टों में जानकरी दिया जा रहेगी ऐसे सिस्टम करीवन 3-5 सेगंड के अंदर ही रियक्ट करता है, जबकि ये जो मॉडिूलर सिस्टम है, ये इतना भी भारी भर कम नहीं है कि ये जहाज के वजन को काफी गुना बढ़ा दे, रिपोर दोस्तों फिलाल देखा जाए तो भारत के द्वारा अपने जहाजों में इस्तेमाल किये जाने वाले ऐसे सिमिलर सिस्टम जादतर रुशियन मेड है, भारत अपने प्रोजेक 15A कोलकाता क्लास के जहाज प्रोजेक 15B, विशगा वर्टनम क्लास के डेस्ट्रॉयर, प्रोज बेशिकली शॉर्ट रेंज के एर डिफेंस मिसाइलों के रूप में भी रशिया के ही वेरी शॉर्ट रेंज मिसाइलों को अपने जहाजों के बेड़े के उपर इस्तेमाल करता है, जबकि मीडियम रेंज के मिसाइल के रूप में भारत द्वारा इस्रैली मेड मिसाइलों क इस्तमाल किया जा रहा है ऐसे में संभावना एं तो ये भी है कि भारत को offer किया गया इस नए system को लेके भारत द्वारा चर्चा शुरू किया जाए क्युकि ये जो नया system ہے या आने वाले समयमें, रेशिया के ही द्वारा निर्मान किया हुआ तो यहाँ पे खाली रश्या का ही दबदवा नहीं रहेगा बलकि भारत जिस तरीके से अव रश्या से बाहर निकल के अन्य देशों के हतियारों को भी बड़े मात्रा में पर्चेस कर रहा है ऐसे में अंदाजा लगा जा रहा है कि भारत अगर 1630 को रिप्लेस करने का इरादा बनाता है तो इसमें कई सारे अन्य देश भी भागेदारी का प्रयास करेगा जिनमें अमेरिका से शुरू करके योरोफ के देश तक शामिल होगा पर अगर इंडिजनाइशन को भी देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि भारत अब कई तरीके के हतियारों का डेवलाप्म चाकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले जैहिंद